नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Xiaomi Redmi A three versus Moto G twenty-four Power four G का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Redmi A three में छह दशमलव छह तीन इंच जबकि G twenty four Power four G में छह दशमलव चार चार इंच की लेंथ मिलती है, जो कि Redmi A three से कम है। विड्थ की बात करें तो Redmi A three में तीन इंच जबकि G twenty four Power four G में दो दशमलव नौ तीन इंच की विड्थ मिलती है, जो कि Redmi A three से कम है। अब बात करते हैं वेट की तो Redmi A three में एक सौ तिरानवे ग्राम्स जबकि G twenty four Power four G में एक सौ सत्तानवे ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि सेम जैसा ही है। चलिए अब हम डिस्प्ले की तुलना करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही I P S L C D की डिस्प्ले मिलती है।
Any ideas?
एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही ट्वेंटी रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो Redmi A three में छह पॉइंट सात इंचेस जबकि G twenty four Power four G में छह पॉइंट पाँच छह इंचेस मिलती है। Display resolution Redmi A three में सात सौ बीस एक्स एक छह पाँच शून्य P X H D plus और G twenty four Power four G में सात सौ बीस एक्स एक छह एक दो P X H D plus मिलता है। Screen to body ratio Redmi A three में तिरासी दशमलव एक चार प्रतिशत जबकि G twenty four Power four G में पिचासी दशमलव दो सात प्रतिशत मिलता है। बात करें पी पी आई डेंसिटी की तो दोनों फ़ोन में सेम ही दो सौ उनहत्तर पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Redmi A three में दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा देखने को मिलता है और G twenty four Power four G की बात करें तो इसमें भी हमें दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो Redmi A three में आठ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और G twenty four Power four G की बात करें तो उसमें ग्यारह डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो Redmi A three में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि पांच डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और G twenty four Power four G में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें तीन डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U और रैम की जानकारी देखेंगे।
हार्डवेयर में सबसे पहले सी पी यू, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। जी पी यू की बात करें तो Redmi A three में पावर we R G E आठ तीन दो शून्य जबकि G twenty four power four G में Mali G fifty two M C दो मिलता है।
Any ideas?
चिपसेट की बात करें तो Redmi A three में MediaTek Helio G छत्तीस और G twenty four power four G में MediaTek Helio G पचासी मिलता है। बात करें रैम की तो Redmi A three में थ्री ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें तीन गीगाबाइट, चार गीगाबाइट, छह गीगाबाइट की रैम मिलती है, जबकि G twenty four power four G में टू ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें चार गीगाबाइट, आठ गीगाबाइट रैम मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो Redmi A three में दो विकल्प देखने को मिलता है, जिसमें चौंसठ गीगाबाइट, एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट की स्टोरेज मिलती है, जबकि G twenty four power four G में एक ही विकल्प देखने को मिलता है, जिसमें एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज मिल जाती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी दोनों फ़ोन में अप टू वन टेराबाइट है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो Redmi A three में Android we thirteen जबकि G twenty four power four G में Android we fourteen देखने को मिलती है। बैटरी Redmi A three में पाँच हज़ार एम ए एच जबकि G twenty four power four G में छह हज़ार एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो Redmi A three में तीन कलर्स जबकि G twenty four power four G में दो कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Redmi A three में तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि तीन गीगाबाइट रैम चौंसठ गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सात हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपीस, चार गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस, छः गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ आठ नौ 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 रुपीस में मिल जाता है। वहीं अगर बात करें G twenty four power four G की तो उसमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि चार गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस, आठ गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस Gigabyte storage के साथ नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिलते हैं।
Any ideas?
दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो दोनों फ़ोन में आठ फ़ायदे और छः नुकसान देखने को मिलता है।
फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है। मेन कैमरा में G twenty four power four G आगे है। फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है। परफॉर्मेंस में G twenty four power four G आगे है। दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Realme Narzo N sixty three four G है, दूसरा Tecno Spark twenty है, तीसरा Vivo Y eighteen है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Poco C sixty one है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। प्रिय दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।